नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Hungry Syrup के बारे में। इसके फ़ायदे, नुकसान, इस्तेमाल करने का तरीका और कितने दिनों तक इसको पीना चाहिए, इन सभी बातों को इस वीडियो में जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले कर दीजिए सब्सक्राइब, साथ में जो घंटी वाला निशान है उसे ऑल पे टच कर दीजिए ताकि आपको ऐसे ही वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो दोस्तों, Hungry Syrup आता है इन्वेंटिव कंपनी का और इसका एम आर पी एक सौ इकहत्तर पे है, दो सौ एम एल की बॉटल का। लेकिन दोस्तों ये एक जेनरिक प्रोडक्ट है तो आपको कम प्राइस में मिल जाएगा। इसमें जो सॉल्ट है वो है cyproheptadine and tricholine citrate. Cyproheptadine इसमें होता है दो एम जी और ट्राइकोलिन सिट्रेट होता है दो सौ पचहत्तर एम जी पाँच एम एल की कंटेंट्स में, ठीक है। पाइनएप्पल फ्लेवर में होता है ये और अच्छा रिजल्ट है इसका। तो चलिए बात कर लेते हैं इसके यूजेस की, किस काम में इस्तेमाल की जाती है। दोस्तों इसका उपयोग भूख को बढ़ाने के लिए किया जाता है। जैसे किसी को अगर भूख नहीं लग रही है तो इस सिरप को दे सकते हैं। किस कुछ भी खाने का मन नहीं हो रहा है तो इसको दे सकते हैं। साथ ही अगर किसी प्रकार की कमज़ोरी हो गई है और कमज़ोरी की वजह से भूख नहीं लग रही है या फिर बीमारी की वजह से भूख नहीं लग रही है तो उस कंडीशन में इस सिरप को दिया जा सकता है। और इसे लगातार इस्तेमाल करने से आपके शारीरिक जो कमज़ोरियां होती हैं वो भी ठीक हो जाती है। जैसे कि अगर आप खाओगे तो आपके शरीर को भी लगने लगेगा और आपकी सेहत भी बनने लगेगी, क्योंकि अब अगर आप कुछ खाओगे नहीं तो दुबले पतले रहोगे और भूख लगेगी तो कुछ ना कुछ खाओगे और कुछ खाओगे तो आपके शरीर को ज़रूर लगेगा। तो अगर आप दुबले पतले हैं तो भी इसको ले सकते हैं, लगातार इस्तेमाल कर सकते हैं इसका, ठीक है, लेकिन बिना डॉक्टर की सलाह के नहीं करना है, ठीक है। तो इसकी जो डोज़ होती है बड़ों के लिए दो दो चम्मच होती है तीन टाइम, सुबह दोपहर शाम को। और अगर सात आठ साल का बच्चा है अगर उसको देना है तो एक एक चम्मच भी दे सकते हैं। और जैसे आपके डॉक्टर बताएं, उससे छोटा बच्चा है तो आधा चम्मच भी दे सकते हैं सुबह शाम। और जैसे आपके डॉक्टर बताएं, चेक करा के ही इसको लेना है, आपने अपनी मर्ज़ी से इसकी डोज़ को नहीं लेना है, क्योंकि इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट देखे गए हैं, जैसे कि बहुत ज़्यादा नींद आना, सुस्ती आना, हाथ पाँव में दर्द होना, ये सब इसके साइड इफ़ेक्ट होते हैं दोस्तों। क्योंकि इसमें इसको लेने से हल्की नींद आती है, सुस्ती महसूस होती है। तो देखिए ये इसका साइड इफ़ेक्ट भी नहीं कह सकते हैं, क्योंकि पहले एक दो दिन तो आपको ऐसा लगेगा इसको लेने से, ठीक है, फिर बाद में सही हो जाता है अपने आप ही, ठीक है। तो अगर आपको ऐसा लगता है तो आप इसकी डोज़ को कम कर सकते हैं अपने डॉक्टर को पूछ के, ठीक है। इसको लगातार आप आ, महीना भर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, दो तीन महीने भी कर सकते हैं, लेकिन आपके डॉक्टर बताएं तब आपने दो तीन महीने करना है। ऐसा नहीं कि अपनी मत वीडियो देखा और करने लगे, ऐसा नहीं करना है। क्योंकि देखिए दवाइयाँ हैं, दवाइयों के कुछ भी साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, कोई भी नुकसान हो सकता है, कोई भी रिएक्शन हो सकता है, तो आप अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें, ठीक है। तो बहुत बढ़िया सिरप होता है। अगर आपको ये इस नाम से नहीं मिलता है तो आ, बहुत सारे कंपनी के आते हैं, जैसे कि प्रैक्टिन हो गया, सेप्लेक्टिन हो गया और सिप एल हो गया, बहुत सारे ब्रांडेड कंपनियाँ आती हैं जो फेमस हैं, वो आपको मिल जाएंगी, तो उनका भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं इसकी जगह पर, ठीक है। तो इसके साइड इफ़ेक्ट मैंने बताया है आपको, उल्टी, घबराहट, मतली, चक्कर या पूरे शरीर में दाने निकलना, ये सब अगर आपको पहले दिन से लगते हैं, नींद तो आएगी आएगी, सुस्ती तो लगेगी, अगर ये भी सब इसके साथ लगते हैं आपको तो आप पहले दिन ही अपने डॉक्टर को ज़रूर बताना, ठीक है। तो दोस्तों इसके साथ में अगर आप मल्टीविटामिन सिरप भी लेते हो तो और बढ़िया बात है, ठीक है। आप खाना भी खाओगे और मल्टीविटामिन वगैरह लोगे तो और भी अच्छा रहेगा। मल्टीविटामिन जैसे कि अडल्ट के लिए ये रिवाइटल वगैरह भी ले सकते हो, ठीक है, सुप्रैक्टिव ले सकते हो, ये कैप्सूल जो होते हैं। सिरप में बहुत सारे मल्टीविटामिन आते हैं, ठीक है, अच्छे ब्रांडेड से किसी कंपनी का आप डॉक्टर से लिखवा लेना, ठीक है, तो ज़्यादा बढ़िया रहता है अगर मल्टीविटामिन लेते हो तो, ठीक है। तो जितने दिन आपके डॉक्टर बताए उतने दिन ज़रूर इसका इस्तेमाल कीजिएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। धन्यवाद।